नमस्कार दोस्तों, गेट सक्सेस 247 के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आपके लिए यहाँ पे फिर से वीडियो लेके आ चुका हूँ Rajasthan Sub Inspector भर्ती को लेकर। देखिए, आप में से बहुत सारे लोगों का डाउट आया था कि सर हमें इसमें ये बता दीजिए कि किस टॉपिक में किस टॉपिक में से अप्रॉक्सीमेटली कितने क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। यानी कि पिछला जो पेपर है वो आप सभी ने देख लिया होगा, कहीं ना कहीं से मिल गया होगा, लेकिन अब उसका पूरा एनालाइज करके मैं आपको आज ये बताने वाला हूँ कि किस टॉपिक में से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं, कहाँ से कम क्वेश्चंस बनते हैं और किन किन टॉपिक्स में से कितने क्वेश्चंस बन जाते हैं। अप्रॉक्सीमेटली आपको पूरा एक रफ आइडिया दे दूंगा। यानी कि जो पिछला पेपर हुआ था उसका पूरा मैंने यहाँ पे एनालाइज किया है। तो ये जो वीडियो है ना, ये आपके लिए रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि आपको ये आइडिया लग जाएगा इस वीडियो को देखने के बाद कि सब इंस्पेक्टर में दोनों पेपर का बताऊंगा, हिंदी का भी बताऊंगा, जो दूसरा पेपर आता है जीके जीएस का उसका भी पूरा बताने वाला हूं कि किन किन टॉपिक्स में से यहाँ से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, किन की तैयारी आपको अच्छे से करनी चाहिए। तो वीडियो को पूरा पूरा देखना, कहीं पे भी मिस कर, मिस मत करना। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों, अगर आप राजस्थान के किसी भी एग्जाम की तैयारी घर बैठे करना चाहते हैं तो राजस्थान एग्जाम के सभी कोर्सेज अब सबसे कम फीस में आपको मिल रहे हैं सिर्फ Dhurina App पर। यहाँ आपको सुभाष चारण जी और उनकी टीम द्वारा सभी एग्जाम्स की बेहतरीन तैयारी करवाई जाएगी। तो आज ही डाऊनलोड करें Dhurina App. ऐप को डाऊनलोड करने का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बताऊंगा हिंदी का, ठीक है ना। इसे ध्यान से देखिएगा क्योंकि आपको यहाँ पे इस वीडियो को देखने के बाद कोई भी डाउट नहीं रहेगा कि किन टॉपिक्स पे आपके आपको ज़्यादा फोकस करना चाहिए आगे आने वाले जो टाइम है उसमें। तो देखिए हर एक टॉपिक का देखते हैं। देखिए स्टार्ट करते हैं संज्ञा से। तो संज्ञा में यहाँ पे देखिए टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पूछे गए थे, तीन क्वेश्चन पूछे गए थे संज्ञा से। विशेषण की बात करूं तो दो क्वेश्चन पूछे गए थे, कारक से पांच क्वेश्चन, क्रिया से पांच क्वेश्चन। तो ये जो पेपर है ये पेपर वन की बात कर रहा हूं, हिंदी वाला जो होता है वो पेपर वन होता है, ये आपको पता ही होगा। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, टोटल सौ क्वेश्चन है, दो सौ मार्क्स का ये पेपर होता है। यानी कि यहाँ जो एक क्वेश्चन है वो आपका यहाँ पे दो मार्क्स का वो होता है, ठीक है, इतना आपको पहले से पता ही है। चलिए क्रिया विशेषण यहाँ से एक क्वेश्चन आया था, ठीक है। वर्तनी, वर्तनी से आपके टोटल छह क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो ये जहां से नंबर ऑफ क्वेश्चन ज्यादा है वहां पे आपको फोकस ज्यादा करना है दोस्तों, ठीक है। चलिए निपात से एक क्वेश्चन है, अवयव से भी आपका एक क्वेश्चन है। प्रत्यय से आपके तीन क्वेश्चन पूछे गए थे, उपसर्ग से आपके चार क्वेश्चन पूछे गए थे। संधि एक अच्छा टॉपिक है और बड़ा टॉपिक है, तो यहां से देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चंस की संख्या कितनी है, टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहां से पूछे गए थे छह। चलिए समास की बात करूं तो समास से पांच क्वेश्चन थे। जहां पे भी आपको पांच छह चार पांच छह दिख रहा है ना, वो एक अच्छा टॉपिक माना जाता है, तो उनकी जो तैयारी है वो आपको ज्यादा अच्छे से करनी है। वाच्य की बात करें तो चार क्वेश्चन पूछे गए थे, काल से आपके तीन क्वेश्चन थे, वाक्य विचार से आपके चार क्वेश्चन थे। देखिए विलोम शब्द आपके पूछे गए थे दोस्तों तीन। पर्यायवाची की अगर बात करूं चार क्वेश्चन पूछे गए थे। मुहावरे और लोकोक्तियां ये इंपॉर्टेंट है, दोनों को मिला के आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो पूछे गए थे वो थे नौ क्वेश्चंस, जो कि एक बहुत बड़ा पार्ट माना जाता है। सौ में से अगर नौ क्वेश्चंस हो तो बड़ा बड़ा पार्ट है। तो मुहावरे और लोकोक्तियां मिला के नौ क्वेश्चन आए थे। वाक्यांश के लिए एक शब्द, ये देखिए ये भी एक बड़ा टॉपिक है, सात क्वेश्चन आए थे यहाँ से। तो अगर इसको और इसको कर लेते हो तो ये आपके सोलह क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है ना, एक बड़ा पार्ट आपका बन जाता है। वाक्य की अशुद्धि, अशुद्धियां वाला जो टॉपिक है वहां से चार क्वेश्चन बने थे। विराम चिन्हों का जो प्रयोग किया जाता है वहां से दो क्वेश्चन। शब्दकोश, पारिभाषिक एवं तकनीकी शब्दों का जो प्रयोग है, जो शब्दावली है, वहां से भी अच्छे खासे सात क्वेश्चन आपके यहाँ पे पूछे गए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तत्सम शब्द दो क्वेश्चन, तद्भव शब्द तीन क्वेश्चन बने थे यहाँ से। यौगिक शब्द एक क्वेश्चन, ज्यादा नहीं है। संस्कृतिक संस्कृत भिन्नार्थक जो शब्द है वो एक ही है। और देशज और विदेशी शब्द यहाँ से पूछे गए थे टोटल चार। तो इन सबको ऐड करोगे तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके बन जाएंगे हंड्रेड। तो ये बात हो गई आपकी हिंदी की। तो हिंदी में आपको कहाँ कहाँ पे फोकस करना है वो आपने देख लिया। अब मैं बात करता हूं दोस्तों आपके नेक्स्ट पार्ट की, जो कि मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा, ठीक है ना। चलिए देखिए आपका जो पेपर नंबर टू है उसमें आपके बेसिकली जो जीके है, जीएस है, जीके आपका इंडिया का भी आ जाता है, उसमें राजस्थान का भी आ जाता है, कुछ वर्ल्ड के आ जाता है, तो वो पार्ट पूरा आपका यहाँ पे कवर करेंगे। सबसे पहले देखिए आप सामान्य ज्ञान जो बेसिक जीके की बात कर रहा हूँ, राजस्थान को छोड़ के जिनकी बात कर रहा हूँ, तो टोटल साठ क्वेश्चन बन जाते हैं आपके साइंस के और जीके के। जीके कौन सी है अब आपकी? राजस्थान राजस्थान जीके नहीं, राजस्थान जीके को छोड़ दीजिए, मतलब इंडिया की जीके, कुछ वर्ल्ड का जो पार्ट आता है वो, और साइंस के क्वेश्चन, तो कितने बनते हैं? सिक्सटी क्वेश्चन। ये रेशियो रहता है, ठीक है, साठ क्वेश्चन सौ में से। तो इसमें क्या क्या आ जाता है आपका? भारतीय इतिहास यानी कि इंडियन हिस्ट्री, यहाँ से क्वेश्चन कितने बने थे पिछली बार? छह। इंडियन हिस्ट्री से छह क्वेश्चन है। विश्व तथा भारत का भूगोल यानी कि वर्ल्ड और इंडिया की ज्योग्राफी, वहां से फोर्टीन क्वेश्चन है, तो ज्यादा ही है। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों आपके भारतीय संविधान, राजनीतिक संविधान और सरकार यानी कि इंडियन पॉलिटी की बात करें तो यहाँ से भी अच्छे खासे आपके बारह क्वेश्चन बने हैं, ठीक है ना, बारह क्वेश्चन काफी होते हैं। आर्थिक अवधारणाएं, भारतीय अर्थव्यवस्था यानी कि इंडियन इकोनॉमी की बात करें तो वहां से ज्यादा क्वेश्चन नहीं थे, चार ही क्वेश्चन थे, ये लो चार क्वेश्चन। विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी यानी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी अच्छा पार्ट है, यहां से आपके टोटल जो क्वेश्चन बने थे वो बने थे आठ। अब देखिए नेक्स्ट पार्ट है आपका समसामयिकी यानी कि करंट अफेयर्स। अब करंट अफेयर्स के टोटल सोलह क्वेश्चन थे। करंट अफेयर्स एक अच्छा और बड़ा पार्ट माना जाता है दोस्तों।
अब करंट अफेयर्स कौन सा, यहाँ पे राजस्थान के करंट अफेयर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, इंडिया, वर्ल्ड, इकोनॉमी, जो भी आपका करंट अफेयर्स बनता है इन सभी में, इंडिया का और वर्ल्ड का, वहां से अकेले 16 क्वेश्चन बने थे। और राजस्थान के करंट अफेयर्स के बाद में बताऊंगा। तो ये जो टोटल होता है ये 60 क्वेश्चन का पार्ट होता है आपका 100 में से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब राजस्थान का सामान्य ज्ञान, राजस्थान की जीके की बात करते हैं। यहाँ पे क्या क्या आता है देखिए, राजस्थान का जीके की बात करूं तो टोटल नंबर ऑफ जो क्वेश्चंस बनते हैं राजस्थान के जीके के, वो 30 क्वेश्चन आपके बन जाएंगे। तो 60 ही और 30 ही 90 हो गए, और 5 की मैथ्स आ रही थी और 5 की जो आपकी रीजनिंग है वो आ रही थी। इस बार एक पार्ट एक्स्ट्रा ऐड किया गया है, आपको पता ही है, वो कौन सा है आपका, महिला और बाल विकास जो अपराध वो टॉपिक है वो इसी के अंदर है, इंडिया जीके के अंदर ऐड किया गया है। तो इन्हीं 60 क्वेश्चन में से हो सकता है कि वो 5 क्वेश्चन और आ जाए, यानी कि यहाँ कहीं जो अलग अलग टॉपिक हमने बताए थे यहाँ कुछ कमियां हो जाएगी और इन्हीं 60 में से आ जाएगा राजस्थान जीके का आपका तीस, तीस क्वेश्चन का अप्रोक्सीमेटली आप पार्ट मान सकते हो। तो देखिए अब राजस्थान जीके में कहाँ से क्या, क्या क्वेश्चन आए थे, इतिहास, कला, संस्कृति, साहित्य, परंपरा और राजस्थान की विरासत, यानी कि history, art and culture Rajasthan की, तो वहां से 6 क्वेश्चन बने थे। उसके अलावा राजस्थान का भूगोल यानी कि ज्योग्राफी ऑफ राजस्थान की बात करें तो 8 क्वेश्चन थे ज्योग्राफी से, हिस्ट्री से ज़्यादा ही है। राजस्थान की राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था यानी कि पॉलिटी ऑफ राजस्थान 4 क्वेश्चन। नेक्स्ट बात करते हैं राजस्थान की अर्थव्यवस्था यानी कि इकोनॉमी, राजस्थान की इकोनॉमी यहां से क्वेश्चन बने थे 2, और राजस्थान के करंट अफेयर्स से 10 क्वेश्चन बने थे। तो टोटल करंट अफेयर्स की अगर मैं बात करूं इंडिया और राजस्थान दोनों का सबका मिला के, तो देखिए 16 क्वेश्चन उसमें थे, 10 क्वेश्चन ये थे, तो 26 यानी कि 100 में से 26 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स के थे। एक बहुत बड़ा पार्ट माना जाता है, 1/4 यानी कि 100 का चौथा हिस्सा कितना हो गया, 25% मान सकते हो। तो 26 क्वेश्चन है तो 26% मान लो, 26% क्वेश्चन यानी कि 26 क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स के थे, यानी कि बहुत बड़ा पार्ट है करंट अफेयर्स से अच्छे से फोकस करना। चलिए ये तो हो गया आपका जीके का पार्ट हो गया। अब देखिए मैथ्स और रीजनिंग का आपका आता है, तो जिन भी स्टूडेंट्स को दिक्कत आती है ना कि हमारे मैथ्स और रीजनिंग अच्छी नहीं है, क्या हम ये फॉर्म भरें कि नहीं भरें, इसमें हमारा सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, तो क्वेश्चन ज़्यादा नहीं आते मैथ्स और रीजनिंग से। कितने हो गए देखिए 60 और 30, 90 तो यहीं से हो गए। 5 क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स के आएंगे और 5 क्वेश्चन आपके रीजनिंग के आएंगे, तो वो तो आप कोई भी कर पाओगे, अगर छोड़ भी दोगे तो ज़्यादा कोई आपको फर्क नहीं पड़ेगा। चलिए देखते हैं मैथमेटिक्स में आपके देखिए 5 क्वेश्चन आए थे, कहाँ कहाँ से आए थे, परसेंटेज से आ गया था यानी कि प्रतिशत से एक क्वेश्चन आया था, चक्रवर्ती ब्याज से एक क्वेश्चन आया था, मिश्रण से एक क्वेश्चन आया था, और समंकों का विशेषण, ठीक है, विश्लेषण यहाँ से एक क्वेश्चन, और श्रृंखला परीक्षण से एक क्वेश्चन आपका यहाँ पे पूछा गया था। तर्क शक्ति यानी कि रीजनिंग की बात करें तो कोडिंग डिकोडिंग से एक क्वेश्चन आया था, आकृतियों को गिनना एक क्वेश्चन, रक्त संबंधित यानी कि ब्लड रिलेशन के जो क्वेश्चन होते हैं वहां से एक क्वेश्चन था, कथन और कार्रवाई यहां से एक क्वेश्चन था, और कथन और तर्क यहां से एक क्वेश्चन था। तो देखिए ये टोटल आपका एग्जाम पैटर्न रहा था पिछली बार का कि कहां से कितने क्वेश्चंस आपके पूछे गए। तो पूरा मैंने आपको एनालाइज करके दे दिया है। तो आपको अब क्या करना है, सिंपल सा बस आपको ये देखना है कि कहाँ पे कितने क्वेश्चंस आपके बने थे, किन सब्जेक्ट्स को या किन टॉपिक्स को आपको ज़्यादा फोकस करके रखना है। अब मान लो जैसे कि मैंने ये बताया कि यहाँ पे मुहावरे और लोकोक्ति के नौ क्वेश्चन आए थे पिछली बार, तो ज़रूरी नहीं है कि इस बार भी नौ ही आए, हो सकता है इस बार छः आ जाए, दस भी आ जाए, लेकिन आपको कम से कम ये पता चल चुका है कि ये जो पार्ट है ना, इसमें कहीं ना कहीं वेटेज ज़्यादा है, तो इस पार्ट को आप अच्छे से करोगे। तो ये बात मेरी समझिएगा, जिन जिन में ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं उनको बहुत अच्छे से करिएगा, जिनमें कम क्वेश्चन है अगर वो आपके इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है भी नहीं तो भी कोई बात नहीं, चलेगा, लेकिन जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस बनते हैं बेसिकली उनको आपको बहुत अच्छे से देखना पड़ेगा। तो ये पूरा मैंने आपको एनालाइज करके बता दिया है, दोनों ही पेपर का बता दिया है। मेरे हिसाब से हर एक चीज़ आपके यहाँ पे क्लियर हो गई होगी और सब कुछ आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक जरूर करना। इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाया तो वीडियो को लाइक करिएगा, कोई भी डाउट हो कमेंट कर देना, और चैनल पे पहली बार आए हो, पहली बार विजिट करो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक जरूर करना। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।